नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, कैसे हैं? सब मज़े में? हाँ मज़े में है ना? तो आगे हमने हिंदी विषय में कक्षा सात में क्या पढ़ा था? क्या पढ़ा था? हम्म पाठ चार, कथनी और करनी पढ़ा था, ठीक है? याद है ना सबको? हाँ तो विद्यार्थी मित्रों, वह एक निबंध था। आज हम यहाँ पर एक नई इकाई पढ़ने वाले हैं। विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों को यह पूरा वीडियो देख लेने के बाद इस वीडियो को लाइक करना भूलना नहीं है और हमारी जो स्कूल की चैनल है उसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है? चलिए विद्यार्थी मित्रों, यहाँ काव्य पाँच है, हिंद देश के निवासी। हिंद यानी हिंदुस्तान और देश यानी राष्ट्र, निवासी यानी रहने वाला। तो हिंदुस्तान में रहने वाला, तो इस पर कवि ने बहुत अच्छी काव्य लिखी है। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर हम आज इस वीडियो में सिर्फ काव्य का गान करेंगे और यह काव्य मैं जो गान करती हूँ उसे आपको उस राग में काव्य को मुखपाठ भी कर लेना है और गृह कार्य के रूप में इस काव्य को आपको सी डब्ल्यू की नोटबुक में लिख लेना है, ठीक है। अब मैं काव्यगान करती हूँ, वह आप लोग अपनी पाठ्य पुस्तक खुली रखेंगे और मेरे साथ काव्य का गान करने का प्रयत्न करेंगे। और जब हम स्कूल में मिलेंगे तब जो हमारी दूसरी काव्य थी तब याद तुम्हारी आती है और ये पांचवी काव्य, दोनों काव्य मुख पाठ है। तो जब स्कूल शुरू होंगे तब यह दोनों काव्य हम मुख पाठ लेने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोगों को घर पर ये दोनों काव्य मुख पाठ कर लेने हैं। चलिए अब मैं काव्य का गान करती हूँ। काव्य गान पूरा होने के बाद आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है और क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, ठीक है। चलिए अब काव्यगान करते हैं। मेरे साथ आप लोग काव्यगान में जुड़ जाइए। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गूंथे माला में एक है। प्यारे प्यारे फूल गूंथे माला में एक है। कोयल की कूक न्यारी, पपीहे की टेर प्यारी। कोयल की कूक न्यारी, पपीहे की टेर प्यारी। गा रही तराना बुलबुल, राग मगर एक है। गा रही तराना बुलबुल, राग मगर एक है। गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी, गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी, जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है। जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है। धर्म है अनेक जिनका सार वही है। पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है। धर्म है अनेक जिनका सार वही है। पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है। विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर हमारा काव्यगान पूर्ण हुआ। अब हम आगे के वीडियो में मिलेंगे। आप लोगों को अब क्या करना है? हाँ, वीडियो को लाइक करना है और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है? चलिए अब आगे के वीडियो में मिलेंगे।